बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my YouTube channel. MTH202 का LECTURE NO.27 है एल्गोरिदम्स। आज हम स्टडी करेंगे एल्गोरिदम्स को, प्री एंड पोस्ट कंडीशंस देखेंगे ALGORITHM की, लूप इनवेरिएंट को भी साथ देखेंगे और साथ लूप इनवेरिएंट के थ्योरम को भी। सबसे पहले एल्गोरिथम्स क्या होते हैं? The word algorithm refers to a step by step method for performing some actions. Algorithm कहते हैं हम सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स को, जब हम कोई भी एक्शन जो है वो परफॉर्म करते हैं लेकिन एक सीक्वेंस के साथ स्टेप बाय स्टेप करते हैं तो वो क्या होता है हमारे पास ALGORITHM होता है। ठीक है, फिर आते हैं आपके पास इंफॉर्मेशन अबाउट ALGORITHM। फर्स्ट कहते हैं कि the name of algorithm together with a list of input and output variables. कि आपके पास ALGORITHM में क्या होता है, एक लिस्ट आती है इनपुट की और साथ उसके वेरिएबल्स होते हैं। फिर आपने डिस्क्रिप्शन से बताया होता है कि कैसे जो है ना ALGORITHM वर्क करेगा, और फिर जो इनपुट वेरिएबल्स होते हैं उनको कुछ नाम दिए होते हैं, लेबल दिए होते हैं और उनकी कुछ डाटा टाइप्स होती हैं। ठीक है, the statement that make the body of algorithm with explanatory comments. आपकी मर्जी होती है, आप साथ जो है ना वो कमेंट्स भी दे सकते हैं। ठीक है, फिर क्या आता है, the output variable names labelled and data by by data type. कि जो आपके पास आउटपुट आती है उनको हम कुछ नाम दे देते हैं या फिर उनको डाटा टाइप्स के थ्रू आप लेबल कर देते हो। फिर आपके पास आती है लास्ट में एंड स्टेटमेंट्स, ये बस आपने रीड कर लेना है। फिर आता है आपके पास डिवीजन ALGORITHM। तो डिवीजन ALGORITHM के लिए क्या कहते हैं, आपके पास इंटीजर होना चाहिए एन और पॉजिटिव इंटीजर आपके पास साथ होना चाहिए डी। ठीक है, तो एग्जिस्ट कहते हैं आपके पास करता है अगर क्यू और आर आप किस तरह से राइट कर सकते हैं, n equals to d dot q plus r. अब इसमें देखें ये जो कंडीशन उन्होंने हमें थ्योरम बताया ना कोशेंट रिमाइंडर का, इसमें एन जो आप लेंगे वो आपके पास पॉजिटिव नंबर होगा कोई भी, डी डिवीजन को कहते हैं, क्यू जो होता है वो आपके पास कोशेंट होता है और आर जो है वो रिमाइंडर होता है। आपने इसको ना याद करना है अच्छे से, किस तरह से हम डिवीजन ALGORITHM को लिखते हैं। इसमें बताया हुआ है कि जब आप वैल्यूज फाइंड करेंगे ना आर की, तो आर आपके पास ज़ीरो से लेसर होना चाहिए या ज़ीरो के बराबर, नेगेटिव नहीं होना चाहिए। और कहाँ तक जाएगी ये वैल्यू, आपकी आर का जो आंसर है वो डी से लेसर होना चाहिए, यानी कि जो रिमाइंडर है वो लेसर रहना चाहिए किसे, डिवाइज़र से। होप्स आपको समझ आ रही होगी। अब पहले एग्जांपल देखें, एन के दिया हुआ है 54 और डी के दिया हुआ है 4। अब जब हम 54 को 4 पे डिवाइड करेंगे, ठीक है, 54 को 4 पे हम डिवाइड करते हैं तो हमारे पास बचेगा 13 और नीचे आपके पास जो रिमाइंडर है ना वो 2 बचेगा। ये जो क्वोशेंट है ना वो होता है आंसर। जब आप 54 को 4 पे डिवाइड करेंगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो 13 होगा, तो 13 क्वोशेंट हो जाएगा और आपके पास जो रिमाइंडर बचेगा वो 2 होगा। तो आपने बता देना 13 क्वोशेंट है और 2 रिमाइंडर है। ठीक है, नेक्स्ट के साथ एन अगर फिफ्टी फोर हो और डी आपके पास फोर आ रहा है तो सेम वही करना है, माइनस फिफ्टी फोर को आपने डिवाइड कर देना है फोर के साथ, ठीक है। तो क्वोशेंट आपके पास माइनस फोर्टीन आ जाएगा और रिमाइंडर आपके पास टू आ जाएगा। तो आपने ये फॉर्म याद करनी है, N equals to D dot Q plus R. जब आप डी को डिवाइड कर देंगे, डिवाइज़र को जब आप एन के साथ डिवाइड करेंगे तो आपके पास जो वैल्यूज़ आएंगी आप सिंपल उसको उनके नाम दे के तो इस फार्मूला में पुट कर लेंगे तो पता चल जाएगा कि कौन सी वैल्यू डिवाइज़र की है और क्या आपके पास रिमाइंडर आ रहा है। फिर आपको बताया हुआ है ALGORITHM में बताया हुआ है कि आपके पास जो इनपुट है ना वो फर्स्ट वैल्यू होती है ए, ठीक है, और ALGORITHM की बॉडी जो है उसमें आपके पास रिमाइंडर कैसे आएगा, स्टार्ट आप ए से करोगे और क्यू आपके पास क्या है, क्यू आपके पास है आउटपुट कहते हैं आप इसको, और वो स्टार्ट कहाँ से होगा, ज़ीरो से आप इसको स्टार्ट करोगे। वाइल की कंडीशन बताई हुई है कि आप तब तक जो है ना वो रिमाइंडर फाइंड करते रहेंगे जब तक कि रिमाइंडर आपके पास ग्रेटर देन या इक्वल नहीं आ जाता डी के। तो आर फाइंड करने का, रिमाइंडर फाइंड करने का आपको बताया हुआ है कैसे हम करते हैं, आर में से माइनस डी करके, और आप जब, अ, क्वोशेंट फाइंड करेंगे तो आप one by one Q first आप ज़ीरो पुट करेंगे, फिर उसमें आप वन प्लस कर देंगे, फिर आपके पास जो है ना जो वैल्यू आ जाती है क्वोशेंट, उस क्वोशेंट में फिर आप वन प्लस कर देंगे, यानी कि क्यू आपके पास प्रीवियस वाली वैल्यू में नेक्स्ट वैल्यू एक वन ऐड करके आएगी, ठीक है, नेक्स्ट वन ऐड करके आएगी, ठीक है, ये बताया हुआ है। नेक्स्ट देखें, इस टेबल को देखते हैं और जो है ना वो समझते हैं। यहाँ पे दिया हुआ trace the action of the division ALGORITHM on the input variable A fifty four and D eleven. अच्छा, अब इस टेबल में क्या इन्होंने बोला, इन्होंने कहा ए की वैल्यू फिफ्टी फोर है और जो डी है ना वो आपके पास इलेवन है। ये दो आपको वैल्यूज़ दी हुई हैं, ये आपने इनपुट है और आपने आउटपुट फाइंड करनी है आर और क्यू। क्यू जैसा कि हमने कहा था वो क्वोशेंट है, तो आप वो लूप लेंगे ज़ीरो से स्टार्ट करके फोर तक लेंगे आप, ठीक है। ये बेसिकली चलनी यहाँ तक फोर तक इसलिए चली है कि आर जो है वो आपके पास कहाँ पे वैल्यू are की लेसर आ रही थी डी से, आर की वैल्यू लेसर या इक्वल्स टू डी होनी थी ना। तो इसमें क्या करेंगे, आपने क्यू की वैल्यू जब ज़ीरो पुट की, क्वोशेंट है ना ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे हम, तो ए फिफ्टी फोर था। आर फाइंड करने के लिए आपने क्या किया, आपने जो आपको ए गिवन किया हुआ है उसमें से आपने माइनस कर देना डी को, ठीक है। यानी कि फर्स्ट वैल्यू आपके पास क्या आ रही थी, फिफ्टी फोर आर की, फिफ्टी फोर आ रही है। अब आपने जब सेकंड फाइंड करनी है वैल्यू आर की, तो आप इस फिफ्टी फोर में से वो जो डी है ना आर की वैल्यू, आर कैसे आता है आर माइनस डी से, तो आपने आर की जगह फिफ्टी फोर और डी की वैल्यू इलेवन माइनस कर देनी है, फोर्टी थ्री आ जाएगा। जब आपके पास फोर्टी थ्री आ जाएगा, अब आपने इस फोर्टी थ्री में से अगेन इलेवन को माइनस कर देना है तो थर्टी टू आ जाएगा। फिर थर्टी टू में से अगेन इलेवन को माइनस करेंगे ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन में से अगेन आप इलेवन को माइनस करेंगे तो टेन आ जाएगा। अब आपके पास आर जो है ना वो टेन आ रहा है, वो लेसर होता है इलेवन से, यानी कि डी की वैल्यू से। तो यहाँ तक कि आप जो है ना वैल्यूज़ फाइंड कर सकते थे, आइट्रेशन अप्लाई कर सकते थे। होप सो आपको जो है ना इस चीज़ की समझ आ गई होगी। नेक्स्ट आ जाए प्रिडिकेट किसे कहते हैं। प्रिडिकेट कहते हैं, कंसीडर कर लें आपके पास एक सेंटेंस है, Aslam is a student at the VirtualUniversity, ठीक है। तो इसमें जो है ना आप जब English में, अ, भी करते हैं ना सब्जेक्ट और प्रिडिकेट, तो आपके पास एक कंप्लीट सेंटेंस होता है, उसमें वो पर्सन या वो चीज़ जो आपके पास काम करने वाली फाइल होती है उसको हम कहते हैं सब्जेक्ट, ठीक है। सब्जेक्ट होता है काम करने वाला, जैसे कि कह दिया Aslam is a student at the VirtualUniversity, इसमें जो असलम है वो आपके पास होगा सब्जेक्ट, और जो बाकी की है ना line is a student at the VirtualUniversity, ये आपके पास क्या है, ये आपके पास प्रेडिकेट है। कहते हैं लेट कर लेते हैं P stand for the word, P जो वर्ड है वो किसके लिए स्टैंड कर रहा है, सब्जेक्ट को छोड़ के बाकी सारे प्रेडिकेट के लिए, is a student at VirtualUniversity. तो इस पूरी लाइन को आप पी से डिनोट कर दें, ठीक है। और क्यू जो है वो स्टैंड करेगा वर्ड किसके लिए, इज आ स्टूडेंट एट, यानी कि आप अगर देखें तो असलम को और VirtualUniversity फर्स्ट एंड लास्ट को छोड़ के जो सेंटर वाला था ना इज आ स्टूडेंट एट, आप इसको क्यू से डिनोट कर लेते हैं। तो सेंटेंस कैसे बनेगा, both P and Q are predicate, यानी कि आपके पास शुरू पी और क्यू जो आपके पास दोनों वर्ड्स बने हैं इन दोनों से मिला के आपके पास प्रिडिकेट आए, तो ये दोनों पी और क्यू आपके पास प्रिडिकेट के सिंबल हो जाएंगे। अब आप सेंटेंस को लिखते हैं, अगर एक्स आपके पास क्या है, student at VirtualUniversity and X is student at Y, तो आप सिंबलाइज जब इनको करेंगे तो आप लिख सकते हैं पी एक्स एंड क्यू में आपके पास क्या आ रहा था, क्यू में एक्स और वाई दोनों की वैल्यूज आ जाती हैं, दोनों के वेरिएबल्स आते हैं प्रेडिकेट के। होप्स आपको समझ आ रही होगी। फिर है डेफिनेशन आपके पास आ जाती है, a predicate is a sentence that contain a finite number of variables and become a statement when specific values are submitted for the variables. कहते हैं कि आपके पास प्रेडिकेट ऐसा सेंटेंस होता है जिसमें फाइनाइट वेरिएबल्स आते हैं, ठीक है, जिनको आप काउंट कर सकते हैं, और वो स्टेटमेंट कब बनते हैं, जब आप वैल्यूज़ में चेंजेस कर सकते हैं, वेरिएबल्स को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने प्रेडिकेट में यही किया ना, एक्स कर दिया और क्यू में एक्स और वाई। फिर आती है pre condition and post condition. तो प्री कंडीशन में आपने क्या करना है, देखें यहाँ से पढ़ें, often the predicate describing initial state. आपके पास जो स्टेटमेंट होती है उसमें प्रेडिकेट की अगर जो स्टार्ट वाली कंडीशन है, इनिशियल स्टेट को डिस्क्राइब किया जा रहा है, तो वो प्री कंडीशन होती है, और जिसमें फाइनल स्टेट को यानी कि जो रिजल्ट आया आपके पास वो आपके पास क्या होता है, वो आपके पास पोस्ट कंडीशन होती है ALGORITHM की। नीचे एग्जांपल भी दी हुई है। प्री कंडीशन में देखें, the input variable M and N are non negative integer. अब इसमें इनपुट दो हैं, एम और एन, और ये इंडिविजुअली बताई जा रही हैं, तो ये आपके पास नॉन नेगेटिव इंटीजर्स हैं। जबकि इन्होंने कहा आउटपुट, आउटपुट आपके पास क्या आ रही है, वो पोस्ट कंडीशन है, P equals M dot N. अब यहाँ पे आपके पास फाइनल आया है एम डॉट एन, तो ये आपके पास पोस्ट कंडीशन है। होप्स आपको समझ आ रही होगी। फिर नीचे बताया हुआ है पोस्ट कंडीशन को आप कैसे लिख सकते हो।
A equals to B dot Q plus R, ठीक है। यहाँ पे ये देखें, अ, <clears throat> ये जो आपके पास स्टेटमेंट है इसमें आपके पास यहाँ पे A equals to B dot Q plus R R है, ठीक है। तो ये आपके पास जो है ना पॉजिटिव इंटीजर्स आपने लिए वेरिएबल क्यू के और आर, ये दोनों पॉजिटिव होने चाहिए। और आप अगर इस फॉर्म में लिख सकते हैं, यानी कि A equals to B dot Q plus R, Q आपके पास क्वोशेंट है और आपके आपके पास क्या है, आर रिमाइंडर है, और बी आपके पास कोई भी वैल्यू आ सकती है जो कि ज़ीरो से, रिमाइंडर जो है वो आपका ज़ीरो से बी के दरमियान होना चाहिए, यानी कि आर जो आपके पास है रिमाइंडर होगा वो या लेस देन या इक्वल ज़ीरो के होना चाहिए और कहाँ तक जाना चाहिए वो बी तक, ठीक है। आपके पास बी वेरिएबल है, कोई भी वैल्यू हो सकती है, पॉजिटिव इंटीजर हो सकता है, ठीक है। इनपुट वेरिएबल्स ए और बी है ना, तो बी आपके पास फाइनल जो है ना वो वेरिएबल है। उसके बाद आपके पास आता है, आप प्री कंडीशन में इन, जो है ना इनपुट वेरिएबल्स को लिख सकते हैं अरे के साथ। वन डायमेंशन अरे कैसे कहती है आपको, ए आप लिखेंगे, अरे की वैल्यू वन लिखेंगे, टू और सो ऑन, ये एन तक अगर जा रहा है तो ये इसमें आपके पास जो सीक्वेंस है ये प्री कंडीशन है, पोस्ट में कन्वर्ट करेंगे तो ए की जगह आप बी लिख देंगे। और दूसरी बात इंपॉर्टेंट ये कि आप इसको एक सीक्वेंस के साथ लिखेंगे। जो ए है ना आपके पास प्री कंडीशन, उसमें वैल्यूज़ आपके पास कैसे आ रही हैं उनको आपने चेंज करना है और उसकी आपने सीक्वेंस को भी करेक्ट रखना है, और आपके पास जो आंसर्स आएंगे वो आपके पास आउटपुट जो होगी वो पोस्ट कंडीशन होती है, ठीक है। तो ये बताया हुआ है और ये भी बताया हुआ है कि जो आपके पास इनिशियल वैल्यू है वो लेस देन और इक्वल आएगी, बी की जो आई वाली वैल्यू है अरे की वो लेस देन इक्वल आएगी बी की जे वाली वैल्यू से, ठीक है। तो वो कब होगा, जब आपके पास जो आई है वो लेस देन या इक्वल होगा जे के, ठीक है। ये बेसिकली दो वेरिएबल्स हैं, आई आपके पास एक वेरिएबल है और जे, तो जो आपके पास वेरिएबल है ना आई लेसर होनी चाहिए वैल्यूज़ की जे की वैल्यू से। और साथ आपके पास डिवीजन ALGORITHM है, ये आपको प्रीवियसली बता दिया है। आर कैसे आता है आपके पास वाइल लूप में, वाइल में कैसे वर्क होता है ALGORITHM का, कि आर आपके पास ग्रेटर देन या इक्वल रहता है डिवाइज़र से। और आर आपके पास कैसे फाइंड करते हैं आप, आर में से आप माइनस करके डी की वैल्यू को। और आप क्यू कैसे फाइंड करते हैं, क्यू में हम वन को प्लस कर रहे थे, ये प्रीवियसली हमने इसको डिस्कस कर लिया था। आगे आता है loop invariant. Method of loop invariant is use to prove correctness of the loop with respect to certain pre and post condition. Pre और पोस्ट की कंडीशन से जब आप लूप की करेक्टनेस को फाइंड करते हो तो ये आपके पास क्या होता है, लूप इनवेरिएंट होता है, ठीक है। वाइल जी आपके पास कहते हैं स्टेटमेंट आपके पास बॉडी लूप में जो none contain branching statement that lead outside the loop, आपके पास जो भी स्टेटमेंट्स आएंगी वो इनसाइड द लूप ही होंगी, कोई भी वैल्यू आपके पास आइट्रेशन लूप से बाहर नहीं होगी, ठीक है। वाइल आपके पास एंड में क्या होगा, पोस्ट कंडीशन होगी, ठीक है। एंड वाइल में पोस्ट कंडीशन आएगी लूप की।
डेफिनेशन बताई हुई है कि a loop is defined as correct with respect to its pre and post condition. Iterative में क्या है, इनवेरिएंट में सॉरी, आपके पास करेक्ट होंगी वैल्यूज़ प्री और पोस्ट की कंडीशंस के साथ, ठीक है। और साथ बताया भी हुआ है लूप इनवेरिएंट का जो थ्योरम है, इसमें आपने फोर प्रॉपर्टीज़ को ध्यान में रखना है। फर्स्ट बेसिक प्रॉपर्टी, यानी कि आपने इन इनवेरिएंट की जो वैल्यू है, जो वेरिएबल लेना है एन, वो आप ज़ीरो पुट करते हैं, ठीक है। और इंडक्टिव में क्या करते हैं हम, के पुट करते हैं और उसके बाद के प्लस वन वैल्यू पुट करते हैं, ठीक है। ये प्रीवियसली हमने ये पढ़े थे सारे। और इवेंचुअल फॉल्सिटी ऑफ गॉड में क्या करते हैं, आपने फाइनाइट इटरेशंस करनी है और क्या होनी चाहिए, जब वो फॉल्स हो जाती हैं तो आपके पास क्या आता है, इवेंचुअल फॉल्सिटी ऑफ गॉड। फिर आपके पास क्या है, correctness of the post condition. If n is the least number of iteration after which g is false, आप जो है ना वो आइट्रेशंस करते हैं और आपके पास जो है वो गॉड की वैल्यू फॉल्स आ जाती है, जबकि आपके पास इंडक्टिव जो है वेरिएबल है वो आपके पास ट्रू आ रहा है, तो ये आपके पास जो है ना डिफाइन करती है कि पोस्ट कंडीशन की करेक्टनेस क्या है, ठीक है। तो यही था बस आपके पास जो है ना आज का लेक्चर। होप सो आपको इसकी समझ आ गई होगी। अपने हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।